Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। आज के इस वीडियो में देखिए हम 14 October 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको daily current affairs की पीडीएफ को Download करना है तो आप सभी जानते हैं कि आपको Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ अवेलेबल होती है। वहां पर जाकर आप इसे कलेक्ट कर सकते हैं। आइए आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नोट कर लीजिएगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स, जिसे देखिए वैश्विक भूखमरी सूचकांक के नाम से जाना जाता है, पूरे वर्ल्ड में किस देश में भूखमरी कितने ज़्यादा है, किस स्तर की है, इसके आधार पर इस इंडेक्स को हर साल निकाला जाता है। जारी कौन करता है इसकी बात भी हम आगे करेंगे, लेकिन पहले ये क्वेश्चन ले लेते हैं कि भारत की रैंक 2023 में इस इंडेक्स में 111वीं है। आंसर ए हो जाएगा। देखिए 2023 में इस इंडेक्स में 125 देशों को शामिल किया गया है और 125 देशों में इंडिया की रैंक 111 आई है। पिछले साल 2022 में 121 देशों की रैंक में भारत को 107वीं रैंक पर रखा गया था और अब 2023 में भारत इस इंडेक्स में 111वें नंबर पर है। अब देखिए इस इंडेक्स के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। 2023 में इस इंडेक्स में भारत को 28.7% का स्कोर दिया गया है, जो कि इस बात को दर्शाता है, इस बात को इंडिकेट करता है कि भारत में जो भुखमरी की स्थिति है वो थोड़ी सी गंभीर है। इसके अलावा भारत में जो अल्प पोषण की दर है फ्रेंड्स, वो 16.6% मापी गई है और 5 साल से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर 3.1% यहाँ पर देखने को मिलती है। 125 देशों की सूची में भारत इस इंडेक्स में 111वें स्थान पर है फ्रेंड्स। अब बात आती है कि इस इंडेक्स में सबसे टॉप पर कौन सा देश है, मतलब जहां पर भुखमरी सबसे कम या ना के बराबर है। तो शीर्ष तीन देशों की बात करते हैं जो कि इस इंडेक्स में टॉप पर हैं, तो ये है बेलारूस, दूसरे स्थान पर बोस्निया और हर्जेगोविना को एक साथ रखा गया है और तीसरे स्थान पर इस इंडेक्स में चिली का स्थान आता है। ये वर्ल्ड के चार सबसे टॉप ऐसे देश है फ्रेंड्स जहां पर भुखमरी सबसे कम है। पहले नंबर पर बेलारूस है। अब बात आती है सबसे आखिरी के तीन देश कौन से हैं जहां पर भुखमरी की स्थिति सबसे दयनीय है, तो 125वें नंबर पर सबसे आखिरी रैंक पर इस इंडेक्स में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक को रखा गया है, जो कि अफ्रीका महाद्वीप का देश है। इसके बाद दूसरे नंबर पर मतलब 124वें स्थान पर सेकेंड लास्ट पर मेडागास्कर को जगह दी गई है और 123वें स्थान पर यमन को इस इंडेक्स में रखा गया है।
पूरे वर्ल्ड के देशों में भुखमरी कितनी ज़्यादा है, जो शिशु मृत्यु दर है वो कितनी ज़्यादा है, कुपोषण कितना ज़्यादा है, इस आधार पर इस इंडेक्स को हर साल देखिए एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है कंसर्न वर्ल्ड वाइड और जर्मनी की संस्था वेल्ट हंगर हिल्फ के द्वारा संयुक्त रूप से निकाला जाता है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में हाल ही में जारी हुआ। 125 देशों को इस इंडेक्स में जगह दी गई और इनमें से भारत की रैंक 111 है, जो कि लास्ट ईयर 2022 में 107 थी। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या Crazy GkTrick application से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs PDF में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में पोंटस नामक टेक्टोनिक प्लेट किस महासागर में खोजी गई है? तो पोंटस जो कि देखिए टेक्टोनिक प्लेट है फ्रेंड्स, जिसे भूकंपी प्लेट भी आप बोल सकते हैं, ये हाल ही में देखिए प्रशांत महासागर में खोजी गई है। आंसर भी हो जाएगा। देखिए काफ़ी समय से जो साइंटिस्ट है इस प्लेट का पता नहीं लगा पा रहे थे, अब इस प्लेट को पश्चिमी प्रशांत महासागर में खोजा गया है। प्रशांत महासागर में बोर्नियो द्वीप पर जो एंशिएंट रॉक्स है फ्रेंड्स, उनका अध्ययन करने वाले वैज्ञानिकों ने इस प्लेट को खोजा है। देखिए माना जाता है कि इतिहास में इस प्लेट का जो आकार था वो कभी 15 मिलियन वर्ग मील तक था, लेकिन आने वाले समय में ये धीरे-धीरे नष्ट हो गई और ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ये अन्य प्लेटों के नीचे धंस गई है। एक समय में देखिए पूरे प्रशांत महासागर का लगभग एक चौथाई हिस्से के बराबर ये प्लेट थी। तो पोंटस नामक टेक्टोनिक प्लेट को हाल ही में प्रशांत महासागर में खोजा गया है। अब देखिए टेक्टोनिक प्लेट से आप क्या समझते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये ठोस चट्टानों का देखिए एक विशाल समूह है फ्रेंड्स, जो कि अलग-अलग आकार में देखने को मिल सकता है। ऐसी काफ़ी सारी टेक्टोनिक प्लेट पूरे वर्ल्ड में देखने को मिलती है। अब पोंटस नामक जो टेक्टोनिक प्लेट है इसे प्रशांत महासागर में खोजा गया है। आगे आ जाइए, केरल राज्य के पहले थ्री डी प्रिंटेड हाउस का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? तो देखिए केरल राज्य के पहले थ्री डी प्रिंटेड हाउस का इनॉग्रेशन हाल ही में केरल के तिरुवनंतपुरम में किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। केरल के रेवेन्यू मिनिस्टर के राजन ने देखिए हाल ही में केरल के तिरुवनंतपुरम में थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक के सहयोग से बने हुए पहले थ्री डी प्रिंटेड हाउस का इनॉग्रेशन केरल के तिरुवनंतपुरम में किया है। देखिए यहाँ पर आप इमेज देख सकते हैं थ्री डी प्रिंटेड हाउस की। अब देखिए थ्री डी प्रिंटेड हाउस होता क्या है।
तो कंप्यूटर पर किसी भी हाउस का या बिल्डिंग का एक थ्री मॉडल बनाया जाता है। उसके बाद मशीनों की सहायता से वर्कशॉप में इस थ्री हाउस का निर्माण किया जाता है अलग अलग टुकड़ों में, और फिर जहां पर हाउस या फिर बिल्डिंग बनानी है वहां ले जाकर उन्हें जोड़ दिया जाता है। तो इस तरह से एक थ्री प्रिंटेड हाउस तैयार होता है। अब केरल का ये जो पहला थ्री प्रिंटेड हाउस है फ्रेंड्स, ये 28 दिनों में बनकर तैयार हुआ है। देखिए केरल राज्य ने यह जो प्रोजेक्ट है फ्रेंड्स, ये टेक स्टार्टअप तवस्टा के सहयोग से बनाया है। अब यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि भारत का पहला three printed post office Karnataka के बेंगलुरु में खोला गया था। ये इंडिया का पहला है, तो आपको इसे याद रखना चाहिए। हाल ही में श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 किसने जारी की है? देखिए इस रिपोर्ट में नॉर्मली डेटा ज़्यादा है, तो हम यहाँ पर ये देखते हैं कि जारी किसके द्वारा की गई। तो श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 को सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया है। आंसर ए हो जाएगा, ministry of statistics and programme implementation के द्वारा हाल ही में श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022-23 को जारी किया गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, इस रिपोर्ट के डेटा की बात करें तो इस रिपोर्ट के अनुसार देश में फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन की अगर हम बात करें तो ये 2023 में 4.2 प्रतिशत से बढ़कर 37 प्रतिशत तक हो गया है। इसके अलावा जुलाई 2022 से जून 2023 के बीच में राष्ट्रीय स्तर पर जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था 2021-22 में 4.1 परसेंट था, जो कि घटकर 2022-23 में 3.2 परसेंट तक रह गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में 2017-18 में बेरोजगारी दर 5.3 परसेंट थी, जो कि अब घटकर 2022-23 में 2.4 परसेंट रह गई है। इसके अलावा भारत में पुरुषों में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है फ्रेंड्स 2017-18 में 6.1 परसेंट था, जो कि अब 2022-23 में घटकर 3.3 परसेंट हो गया है। और इसके अलावा इंडिया में महिलाओं में वुमेन्स में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था वो 5.6 परसेंट से घटकर 2.9 परसेंट रह गया है। तो ये सभी डेटा है जो कि इस रिपोर्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट ने शो किए हैं। अगर कभी डेटा पूछे जाते हैं तो इनके बारे में भी मैंने आपको बता दिया, इन्हें ध्यान रखिएगा। आगे आ जाइए, rail India technical and economic service जिसे आर I T E S के नाम से जाना जाता है, यह किस प्रकार का केंद्रीय सार्वजनिक उद्यम है? तो देखिए रेल इंडिया तकनीकी और आर्थिक सेवा जिसे आर I T E S के नाम से जाना जाता है, यह भारत की एक नवरत्न कंपनी है। आंसर ए हो जाएगा। हाल ही में देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने या वित्त मंत्रालय ने rail India technical and economic service को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया है। और इस तरह से देखिए आर I T E S देश की सोलहवीं नवरत्न कंपनी बन गई है। इसके अलावा रेलवे मिनिस्ट्री के अंडर ही आने वाली इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड को भी हाल ही में नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था और इस तरह से ये देश की पंद्रहवीं नवरत्न कंपनी बन गई थी। और अब देश की सोलहवीं नवरत्न कंपनी आर I T E S को घोषित किया गया है।
अब यहाँ पर देखिए RITES की बात करें तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की रेलवे मिनिस्ट्री के अंतर्गत परामर्श और इंजीनियरिंग क्षेत्र की एक अग्रणी कंपनी है, जिसकी स्थापना 1974 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में स्थित है और वर्तमान में इस कंपनी के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर राहुल मिथल है। Rail India technical and economic service वर्तमान में भारत की सोलहवीं नवरत्न कंपनी बन गई है। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस कब मनाया जाता है? इसे देखिए international day for disaster risk reduction के नाम से जाना जाता है, जो कि हर साल पूरे विश्व में 13 अक्टूबर को मनाया जाता है। आंसर भी हो जाएगा। सबसे पहली बार इस डे को मनाए जाने की शुरुआत 1989 में की गई थी। पूरे वर्ल्ड में जो डिजास्टर है, जो आपदाएं हैं, उनसे जितनी भी जोखिम पैदा होती है उन्हें कम करने के लिए, आपदाओं को कंट्रोल करने के लिए और लोगों को इसके प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से हर साल 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। Fighting inequality for a resilient future 2023 में इस डे की थीम है। तो हर साल 13 अक्टूबर को international day for disaster risk reduction के रूप में मनाया जाता है। जंस्कार महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। ये जंस्कार महोत्सव है फ्रेंड्स, जो कि देखिए लद्दाख राज्य का एक बहुत ही फेमस महोत्सव है। लद्दाख के जास्कर क्षेत्र के पदुम में हर साल जंस्कार महोत्सव का आयोजन किया जाता है। राज्य की संस्कृति को बढ़ावा देना, लद्दाख की सांस्कृतिक विरासत और पर्यटन को बढ़ावा देना इस महोत्सव को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। इसके अलावा देखिए लद्दाख त्योहार, लोसर महोत्सव, हेमिस सेचू महोत्सव और दोस मोचे महोत्सव भी लद्दाख के अन्य महोत्सव है जो कि अलग-अलग समय पर मनाए जाते हैं। जंस्कार महोत्सव भी लद्दाख में मनाया जाने वाला महोत्सव है। इसके बाद देखिए वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयज 2023 सूची में शामिल होने वाला भारत का पहला सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम कौन सा है? तो देखिए पहले तो यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो लिस्ट है फ्रेंड्स, ये फोर्ब्स के द्वारा हर साल जारी की जाती है। किस कंपनी में कितने अच्छे एम्प्लॉय काम कर रहे हैं जो कि कंपनी के प्रति डेडिकेटेड हैं, उसके आधार पर इस लिस्ट को तैयार किया जाता है। 2023 में देखिए वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में भारत का पहला सार्वजनिक क्षेत्र का जो उपक्रम शामिल हुआ है वो एनटीपीसी है। आंसर डी हो जाएगा। एनटीपीसी के बारे में आप सभी ने सुना होगा, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के नाम से एनटीपीसी को जाना जाता है। हाल ही में देखिए फोर्ब्स के द्वारा वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में भारत की इस महारत्न कंपनी को जगह दी गई है। एनटीपीसी ने दुनिया की 700 कंपनियों में 261वीं रैंक हासिल की है और इसी के साथ एनटीपीसी इस वर्ल्ड रैंकिंग में शामिल होने वाली भारत की पहली गवर्नमेंट कंपनी बन गई है। अब जैसा कि कारण अभी मैंने आपको बताया कि एनटीपीसी को फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में क्यों शामिल किया गया है, तो कंपनी के कर्मचारियों का अपने कंपनी के प्रति डेडिकेशन कंपनी का इस लिस्ट में शामिल होने की मुख्य वजह है। अब देखिए 700 कंपनियों में फोर्ब्स की इस सूची में टॉप पर सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है, जो कि साउथ कोरिया की कंपनी है। सेकंड पर माइक्रोसॉफ्ट और तीसरे पर अल्फ़ाबेट कंपनी है, जो कि यूएसए की कंपनी है। अब एनटीपीसी की बात करें तो ये भारत की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादक कंपनी है, जिसकी स्थापना 1975 में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में स्थित है और इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पर वर्तमान में श्री गुरदीप सिंह है। सुल्तान जोहोर कप का आयोजन किस देश में किया जाता है? देखिए, पहले तो हमें यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि सुल्तान जोहोर कप जो टूर्नामेंट है फ्रेंड्स, ये हॉकी से संबंधित टूर्नामेंट है, जिसका आयोजन हर साल मलेशिया के जोहोर में किया जाता है। अब सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि हाल ही में हॉकी इंडिया ने ग्यारहवें सुल्तान जोहोर कप में भाग लेने के लिए अपनी 20 सदस्यीय भारतीय टीम को भेजा है और सुल्तान जोहोर कप में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान उत्तम सिंह होने वाले हैं। इस साल 2023 में ये ग्यारहवां सुल्तान जोहोर कप है फ्रेंड्स, जिसका आयोजन मलेशिया के जोहोर में किया जाएगा और इस टूर्नामेंट में आठ टीमें पार्टिसिपेट करने वाली है। सुल्तान जोहोर कप हर साल आयोजित होने वाली एक इंटरनेशनल अंडर 21 पुरुष हॉकी टूर्नामेंट है फ्रेंड्स, जिसकी शुरुआत 2011 में की गई थी। लास्ट ईयर 2022 में इसके दसवें सीजन को इंडिया की हॉकी टीम ने अपने नाम किया था और अब 2023 में इसके ग्यारहवें सीजन का आयोजन मलेशिया के जोहोर में किया जाएगा। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में Indo American chambers of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में देखिए Indo American chambers of commerce, जिसे आईएसीसी के नाम से जाना जाता है, इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में पंकज बोहरा को नियुक्त किया गया है। पंकज बोहरा के पहले डॉक्टर ललित भसीन इस कंपनी के अध्यक्ष के पद पर थे और अब इनके स्थान पर पंकज बोहरा को Indo American chambers of commerce का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब इस संस्था की बात करें फ्रेंड्स, तो भारत और अमेरिका के बीच में देखिए द्विपक्षीय व्यापार और निवेश को बढ़ावा देने के लिए कार्य करने वाली ये सर्वोच्च संस्था है, जिसकी स्थापना 1968 में की गई थी। पंकज बोहरा हाल ही में आईएसीसी के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 14 अक्टूबर 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में। हम कल के सेशन की फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं और एशिया के देश, उनकी कैपिटल और करेंसी को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए इराक जो कि एशिया का देश है, इसकी कैपिटल बगदाद है और यहाँ की ऑफिशियल करेंसी दिनार है।
इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता है, रुपया यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। बहरीन की कैपिटल मनामा है, दिनार यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। मंगोलिया की कैपिटल उलान बटोर है, तुगरिक यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुरम, रिंगरेट यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। इसके बाद मालदीव की कैपिटल माले है और मालदीवी रुपया यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। लेबनान की capital Beirut, pound official currency है। लाओस की कैपिटल वियंतियान है और न्यूकिप लाओ यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। कुवैत की कैपिटल कुवैत सिटी है, दिनार ऑफिशियल करेंसी है और वियतनाम की कैपिटल हनोई है और डॉग यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझे थे उन्हें हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, इजराइल और फिलिस्तीन से भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन अजय चलाया है। मरचा धान चावल जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, बिहार राज्य का चावल है। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप में सर्वाधिक शतक लगाने वाले खिलाड़ी रोहित शर्मा है। हाल ही में नवा पी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन इंडिया में किया जा रहा है। आईओसी क्लाइमेट एक्शन अवार्ड 2023 में यूएसए के बेन ब्लैंकशिप को एथलीट एडवोकेसी अवार्ड प्रदान किया गया है। Association of mutual funds in India के नए चेयरमैन नवनीत मुनोत को नियुक्त किया गया। इसके बाद देखिए, बांग्लादेश में चीन के सहयोग से निर्मित पद्मा ब्रिज रेल लिंक परियोजना का हाल ही में शुभारंभ किया गया। मैराथन धावक केल्विन किप्टन का संबंध केन्या से है। विश्व गठिया दिवस 2023 की थीम की बात करें तो इट्स इन योर हैंड 2023 में वर्ल्ड अर्थराइटिस डे की थीम है। इसके बाद लास्ट देखिए, एक सौ इकतालीसवीं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बैठक का आयोजन इंडिया में किया जाएगा। तो ये सभी ऐसे करंट अफेयर हैं जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, विश्व का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।